माघी पुर्णिमा के दिन भगवान सत्नायान की कथा सुनने मात्र से मिले सारे सुख बोलिए प्रेम से भगवान सत्नारायन की जै पुरा काल में सौनक आदी रिसी नेमी सारन ने इस्थित महर्सी सूथ के आसरम में पहुँझे रिसीगन महरसी सूथ से प्रश्ण करते हैं कि लौकिक कस्ट मुक्ती संसारिक सुख ब्रदी और परलौकिक लक्षी की सिद्धी के लिए सरल उपाय क्या है महरसी सूथ सोनक आदी रिसियां को बताते हैं कि ऐसा ही प्रश्ण नारज जी ने भगवान विश्नु से किया था और भगवान विश्णू ने नारज जी को बताया था कि लोकिक कलेस मुक्ती सांसारिक सुक सम्रिद्धी एवं पार लोकिक लक्ष सिद्धी के लिए एक ही राजमार्ग है और वह सत्नरायन ब्रत भगवान सत्नरायन का अर्थ है सत्याचरन, सत्याग्रह, सत्यनिष्ठा, संसार में सुक विद्धी की प्राप्ती और सत्याचरन द्वारा ही संभव है सत्य ही इस्वर है सत्याचरन का अर्थ है इस्वर अरादना भगवत पूजा सूत जी कहते हैं कि नारजी भगवान स्री विश्णू के पास जाकर उनकी अस्तुति करते हैं अस्तुति सुनने से अनन्ता अतार भगवान विश्णू जी ने नारजी से कहा महाभाग आप किस प्रयोजन से यहां आये हैं आपके मन में क्या है सो कहिए मैं कुछ आपको बतलाऊंगा नारा जी कहते हैं भगवन मिर्ति लोग में आपके पाप कर्मों के द्वारा बिभी नियों में उत्पन्न सभी लोग बहुत प्रकार के कलेसों से दुखी हो रहे हैं हेनात किस लगू उपाई से उनके कस्टों का निवारन हो सकेगा यदि आपकी मेरे उपर किर्पा हो तो मैं सुनना चाहता हूं उसे बताएं स्री भगवान ने कहा हेवत्स संसार के ऊपर अनुगरह करने की इच्छा से आपने बहुत अच्छी बात पूची है जिस ब्रत के करने से प्रानी मुह से मुक्त हो जाता है मैं उसे बतलाता हूं सुने हेवत्स स्वर्ग और मिर्ति लोग में दुरलब भगवान सतनयान का एक महान पुन्य प्रदवरत है आपके सने के कारण मैं इस समय उसे कह रहा हूं अच्छी प्रकार बिधी बिधान से भगवान सतनयान का बरत करके मनुस्य सिखर ही सुक प्राफ कर पर लोग के मूख्ष को प्राफ कर लेता है भगवान की ऐसी वानी सुनकर नारद मुनी ने प्रभू इस बरत को करने का फल क्या है इस का विधान क्या है इस बरत को किस ने किया और इसे कभ करना चाहिए यह सब बिस्ताप पुर्वक बतलाईए तब भगवान कहते हैं कि यह सतनायन ब्रत दुख सोख आधी का समन करने वाला ध्यन बयभव का बर्धी करने वाला सोभाग संतान देने वाला और सरवत्र बिजय प्रदान करने वाला है जिस भी किसी बेक्ती ने भक्ती श्रधाभाव से होकर मनुस्य ब्रहमनों और बांधवों के साथ धर्में ततपर होकर साम के वक्त भगवान सतनायन की पूझा करे नवैत के रूप में भोजन आधी पदार्थ का सवाया मात्र में भक्ती पूर्वक अरपित करना चाहिए केले का फल, घी, दूद, गेहुं के चुर्ण के अलावा, साथी चावल का चुर्ण, सक्कर, गुड यह सब भक्च सामगरी सवाया मातर में कत्र कर नवेदित करना चाहिए बंदू बांधवों के साथ भगवान सरी सतनायान की ख़दा सुनकर ब्रहमनों को दक्षिना देनी चाहिए और ब्रहमन को भोजर कराना चाहिए भक्ती पुरुवक परसाथ गरहन करके नित्रगीत का आयोजन करें और तदंतर भगवान सतनायान का स्मरन करते हुए अपने घर जाना चाहिए ऐसा करने से मनुस्य को अभिलासा अवसे पूर्ण होती है और कलियोग में पृत्वी लोग में यह सबसे छोटा किन्तु सरल बहुत अच्छा उपाय है दूसरा अध्याए स्री सूत जी कहते हैं हे दूजो अब में पृनः पूर्वकाल में जिसने इस सतनायान बत को किया था उसे भाली भाती बिस्तार पूर्वक कहूंगा रम्निय कासी नामक नगर में कोई अत्यंध निर्धन ब्राहमन डाता था भूक और प्यास से ब्याकुल होकर वह प्रती दिन प्रत्वी पर भठकता रहता था ब्रहमन अपने ब्रहमन की जो प्रिभगवान उसे दुखी ब्रहमन को देखकर ब्रध ब्रहमन का रूप धारन कर उस दुज़ से आदर पुर्वक पुचा है प्रति दिन अत्यंत दुखी होकर तुम किसलिए पृत्वी पर ब्रहमन करते हो यह सब बतलाओं मैं सुनना चाहता हूँ ब्रहमन कहता है प्रभो मैं अनंत दुखी ब्रहमन हूँ बिक्चा के लिए पृत्वी पर घूमा करता हूँ यदि मेरी इस दुखी दूर करने का आप कोई उपाई जानते हो तो किरपा पुर्वक बतलाइए ब्रभो मैं कहते है यह ब्रहमन रोप धारी भगवान विष्णु अभिष्ठ फल देने वाले हैं विप्रतुम उनका उत्तम ब्रत करो जिसको करने से मनस्न सभी दुखों से मुक्त हो जाता है ब्रत के बिधान को भी ब्राह्मन से यतना पूरवक कहकर ब्रिद ब्राह्मन रूप धारी भगवान विश्णु वही पर अंतर ध्यान हो गया ब्रेइट ब्रहमन ने जैसा कहा, उस ब्रत को उसी प्रकार वैसे ही करूंगा यह शोचते वे ब्रहामन को रात में नीन नहीं आए अगले दिन प्रहतरकाल उँठ कर सतन आयन का ब्रत करूँगा ऐसा संकल्प करो ब्रहामन भिक्षा के लिए चल पड़ा उस दिन ब्राह्मन को भिक्षा में बहुत सा धन प्राप्थ हुआ उसी धन से उसने बंदु बांधब के साथ भगवान सतनायन का ब्रत किया इस ब्रत के प्रभाव से स्रेष्ट ब्राह्मन सभी दुखों से मुक्त होकर समस्त संपत्यों से संपन्न हो गया और उस दिन से लेकर प्रतेक मेहने उसने यह ब्रत किया इस प्रकार भगवान सत्नारायन के इस ब्रत को करके वस्रेश्ट ब्राह्मन सभी पापों से मुक्त हो गया और उसने दुर्भक्ष मुख्ष भक्ष को प्राप्ष किया हे ब्रत्वी पर जब भी कोई मनुस्य स्री सत्नयान ब्रत का कथा करेगा पढ़ेगा सुनेगा उसी समें उसका समस्त दुख नश्ट हो जाएगा हे ब्राहमनों इस प्रकार भगवान नारायन ने महात्मा नाराजी से जो कुछ कहा मैं आप सब को कह चुगा अब मैं क्या कहूं हे मुने इस प्रत्वी पर उस ब्रहमन से सुने वे इस ब्रत को किसने किया हम सब सुनना चाहते हैं उस ब्रत पर हमारी स्रधा हो रही है तब सू लिए इस बीच एक लकडहारा वहां आया और लकडी बाहः डखकर उस ब्रहमन के घर गया प्यास से ब्याकुल उस ब्रहमन को ब्रत करता हो देखकर परनाम करके उन से बोला प्रभो यह आप क्या कर रहे हैं इसके करने से किस प्रकार की फल प्राप्ति होती है बिस्तार साथ गरहन करके वह नगर चला गया भगवान सतनायान देप के लिए मन में ऐसा सूचने लगा कि आज लकडी बेचने से जो धन प्राप्त होगा उसी धन से भगवान सतनायान का स्रेश्ट ब्रत करूंगा इस प्रकार मन में चिंतन करता हुआ लकडी को मस्तफ पड़ा कर वह स खराया बंदु बांधप को बुला कर विधी विधान से भवान स्री सतनायान का ब्रत किया उस ब्रत के प्रभाव से धन पुत्र से संपन्न हो गया इस लोग में अनेक सुक का उपवोकर अनंधपूर में सत्यपूर अर्थात बैकुन्ठ पूर चला गया तिसरा अध्याए स परती दिन देवा ले जाता ब्रहमनों को धन दे कर संतुष्ट करता और कमल के समान मुखवाली उसकी धर्म पतनी सील बिने संदर आदी गुनों से संपन पती पारायन थी राजा एक दिन अपनी धर्म पतनी के साथ भदर सिला नदी के टत्रत पर स्री सतनायन ब्रत कर रहा उसी समें ब्यापार के लिए नेक प्रकार की पुसकल धंडासी से संपन एक साथू नाम का बनिया वहां आया भदर सिला नदी के टत्रत पर नाव को अस्थापित कर वह राजा के समीब गया और राजा को उस ब्रत में दिक्छित देख कर बिने पुरुबख पूशने लगा साथू ने कहा राजन आप भक्ति युक्तचित से यह क्या कर रहे हैं किरपा करके मुझे बतलाईए मैं सुनना चाहता हूं तब राजा कहते हैं राजन कि साथो पुत्र आदी की प्राप्ति की कामना से अपने बंदू बांधव के साथ मैं अतुल तेज संपन भगवान वि पुजन करूंगा मुझे भी संतती नहीं है इससे अवसी संतती की प्राप्ति होगी ऐसा विचार कर वह बैपार से निब्रित हो आनंद पुर्वक अपने घर आया उसने अपनी भार्या से संतती प्रदान करने वाले इस सत ब्रत को विश्तार पुर्वक बताया जब मुझे संतती प्राप्त होगी तब मैं इस ब्रत को करूंगा इस प्रकार उस साधू ने अपनी भार्या लिलावती से कहा एक दिन उसकी लिलावती नाम की सती साधवी भार्या पती के साथ आनंद चित से रितु कालीन धर्माचरन में प्रवित हुई और भगवान से सतनायन की किप पासे उसकी वह भार्या गर्वनी हुई दस्मे महने में उसने कण्या रत्न की प्राप्ती हुई और वह सुकल पक्ष के चन्रमां की भाती दिन प्रती दिन बढ़डे लगी उसका नियत का कलावती नाम रखा गया इसके बाद एक दिन कलावती ने अपने स्वामी से मधूर पुर्व में लीडावती ने कहा कि संकलवीट स्री सतनायन वरत को क्यों नहीं कर रहे हैं जो आपने कहा था कि मैं करूंगा साधो बोला विप्रे इसके विभाके समें बरत कूंगा इस प्रकार अपनी पतनी को भली भाती आस्वस्त कर वा व्यपार करने लगा और एक बार वा बैपार करने के लिए नगर की उड़ गया, इधर कण्या कलावती, पिता के घर में बढ़ने लगी, तदंतर धिर्मक गे साधूं नगर में सक्षियों के साथ किड़ा करती भी, अपना कण्या को देखकर, योगे, बिभा की योगे देखकर, मन में ये विचार किया, कि बिभा के लिए स्रेश्टबर का अन्वेशन करना होगा ऐसा कहकर वह दूद को सिगरी भेज दिया उसकी आग्या प्राप्त कर दूद कांचन नामक नगर में गया और वहां एक वनिक नाम का पुत्र ले आया वनिक का उस साधू ने उस वनिक के पुत्र को सुंदर और गुनों से तुष्ट चित्त होकर विदी विदान से वनिक पुत्र के हाथ में कन्या का दान कर दिया उसमें वह साधू बनिया दुर्भागे वस भगवान का या उत्तम ब्रत करना भूल गया पुर्व संकल्प के अनुसार विभा के समय में ब्रत ना करने के कारण भगवान उस पर को गया स्री संपन्न दमात के साथ हुआ भैपार करने लगा इसके बाद दोनों राजा चंद्र केतु के रमनी नगर में गया उस इसमें भगवान सी सतनारायन ने उसे भरष्ट प्रतिग्य देखकर इसे दारुन कठिन और महान दुख प्राप्त होगा यह स्राप दे दिया एक दिन एक चोर राजा चंद्र केतु के धन को चुरा कर वहीं आया जहां दोनों वनिक स्थित थे और वो अपने पीछे दौरते वे दूतों को देखकर भैचित्त होकर धन वहीं छोड़कर कहीं चिप गया राजा के दूतों को दूतों वहां आ गया और वह साधू वनिक था वहां पर और राजा के धन को देखकर उस दूत ने दोनों वनिक पुत्रों को बांध कर ले गया और हर्स पुरवक दौरते वे राजा से कहा प्रवो हम दो चोर पकड़ लाएं हैं इन्हें देखकर आप आग गया दें राजा की आगया से दोनों सिग रही दिलदाप प्रुबक बांद कर बिना विचार किये महान कारगार में डाल दिये गए भगवान सत्यदेव की माया से किसी ने उन दोनों की बात नहीं सुनी और राजा चंद्र के तू ने उन दोनों का धन भी ले लिया ही हो अन्य की चिंता से दरदर भटकने लगी कलावती कन्या भी भोजन के लिए दोधर पती दिन गूमने लगी एक दिन भोग से पेड़ित कलावती एक ब्रहमन के घर गई वहां जाकर उसने स्री सतनायान का ब्रत पूजन को देखा और वहां बैठ कर उसने कथा सुनी वर्द से कहा मा मैंने एक ब्रहमन के घर में अपने मनुरत को प्रदान करने वाला ब्रत देखा है कन्या की बास सुनकर वह वनिक की भारिया ब्रत करने को उद्देत वी और प्रसंद मन से उस साध्वी ने बंधु बंधों के साथ भगवान स्री सतनायान का ब्रत किया इस प्रकार पातना की भगवन आप हमारे पती जमाता के अपरात को छमा करें और दोनों अपने घर सीगर आ जाएं इस ब्रत के प्रभाव से भगवान सतनायन पुनसंतुष्ट हो गए और उन्होंने निफसेश्टों चंद्र केतु को सवपन दिखाया और सवपन में कहा निफसेश्ट प भगवान सतनायन अंतरध्यान हो गए और इसके बाद राजा अपने सभासदों के साथ सभा में बैट का अपना सपन लोगों को बताया और कहा कि दोनों बंदी वनिक पुत्रों को सिग्र ही मुक्त कर दो राजा की ऐसी बात सुनकर राजपुलूस दोनों महाजनों को बंध बितरांत का स्मिरन करते वे भैचनिन हो गया और कुछ बोल ना सके राजा ने बनिक पुत्रों को देखकर आदर प्रुवक कहा आप लोगों को प्रारब्द वस्या महान दुख प्राप्त हुआ है इसमें अब कोई भै नहीं है ऐसा कहकर उनकी वेड़ी खुलवा कर छोर कर अधी करवाया राजा ने वस्तर अलंकार देकर दोनों बनिक पुत्रों को संतुष्ट किया और सामने बुला कर वानी के दारा अतिदिक आनंदित किया पहले जो धन लिया था उसे दूना करके दिया इसके बाद राजा ने पुनह उनसे कहा साथ हो अब आप अपने घर साथो के कुछ दूर जाने पर भगवान सतनायान की उसकी सत्यता की प्रिक्षा के बिसे में जिगासा हुई साथो तुम्हारी नौ में क्या भरा है तब धन के मद में चूर दोनों महाजनों ने अवहेलना पुरुवक हस्ते वे का दंडिन क्यों पूछ रहे हो क्या कुछ द दंडि के चले जाने पर नित्र किरया करने के पस्चात उतराई हुई अर्थात जल में उपर के और उठी हुई नौका को देखकर साधू अत्यंत आस्चने पड़ गए और नौ में लता पत्ते आदी देखकर मुर्चित होकर पृत्वी कर गिर पड़े सचेत होने पर वनिक की सरन में हम चलें ऐसी मन की इक्छा पूर्ण होगी और दामाद की बात सुनका हुआ साधू बनिया उनके पास गया जहां दंडी को देखकर उन्हें भक्ति प्रुवक उन्हें परणाम किया आदर पूर्वक करने लगा आपके समुख जो मैंने कहा और सत्तिभासन सुनो मेरी तेरी मेरी पूजा से उदासिंता होने के कारण और मेरी आग्या से ही तुमने बारंबार दुख प्राप्त किया है भगवान की ऐसी वानी सुनकर उनकी अस्तुति करने लगा अब साधू ने कहा प्रभू अस्चर की बात है आपकी माया से मोहित होने के कारण ब् पूजा करूंगा मैं आपके सिरन में आऊ हूं मेरा जो नौका में स्थित पूरा धन था उसकी मेरी और अप्छा करें उस बनिया की भक्ति पुर्वक वानी सुनकर भगवान जनार धन संतुष्ठ हो गए और भगवान हरी उस अभिष्ट बरदान प्राफ कर वहीं अंतर ध्य पूर्ण हो गया और नाओ को प्रतेंत पूर्वक संभाल कर अपने देश के लिए परस्थाप्त किया साधू बनिया ने अपने दमाद से कहा या देखो मेरी रतन पूरी नगरी दिखाई दे रही है इसके बाद उसने अपने धन के रक्षत दूद को अपने आगमन का समाच सुनकर महान आनंद से बिलहल हो गई और उस साधवी ने सी सतनायान की पूजा करके अपनी पुत्ति से कहा मैं साधू के दर्सन के लिए जा रहे हूं तुम सिगर आओ माता का ऐसा बचन सुनकर ब्रत को समाप करके परसाथ का परित्याक कर वह कलावती भी अपने पती का दर बचकुद्र नाओका और दर्सन और कण्या को अत्यनत्य दुख्य कर भैहभीत्य मन को प्रत्य हो गया नौका संचालन तर्सन करने वाले और वह कन्या को रहे होड़ है रहे ही अत्यन दुख Department बाप कर早पनी नौका के साथ कैसे बिसो बिसस एक हरन कर लिए भी घाने की शी प्विक्षा से वह नवका हरन कर ली गई भगवांसी सतनायन का महात में कौन जान सकता ऐसा कह कर वह सजुनों के साथ भी लाप करने लगी और कलावती करनिया को गोध में लेकर रोने लगी लगी अपने पती के नस्ट हो जाने पर दुखी हो गई और पती की पादुका लेकर अनुगमन करने के लिए उसने मन में निश्चे किया और करने के इस प्रकार आचरन को देखकर भारिया सहीद वो धर्मग्य साधु बनिया अत्यंत सोक सम्तप्त हो गया और सोचने लगा या तो भगवान सत्नायन नहीं अपरन किया है अत्वा हम सभी भगवान सत्यदेव की माया से मोहित हो गया है अपने धन सक्ति के अनुसार में भगवान से सत्नायन का पूजा करूँगा सभी को बुला कर इस पकार कहने पर अपने मन की च्छा परकट किया और बारम बार भगवान सत्य देव को दंडवत परणाम किया इस से दीनों के परिपालग भगवान सत्य देव प्रसन्न हो गया और भक्त वतसल भगवान ने किरपा कुरुबक कहा कि तुम्हारी कन्या परसाथ छोड़कर अपने पती को देखने चली आई निस्चे ही इस कारण उसका पती और द्रिस्ट हो गया यदि घर जाकर परसाथ गरहन करे तो पुना आये तो फिर वो अपने पती को प्राप्त कर लेगी तो सादू बनिया तुम्हारी पत्री पती को प्राप्त करेगी संसे नहीं है इसमें कन्या कलावती भी आकास मंडल से ऐसी बानी सुनकर सिखरी घर दोड़ी गई और परसाथ गरहन किया पुना आकर सुजनों और अपने पती को देखा अब कलावती ने पती से कहा कि अब घर चलें बिलंब क्यों कर रहे करन्या की बात सुनकर वनिक पुत्र संतुष्ट हो गया और विदी विदान से भगवान सतनायान की पूझन करके धाना और बंधू बांधव के साथ अपने घर गया तदंतर पुर्णिमा सक्रांती पर्वों पर भगवान सत्नायान की पूजन करते वे इस लोक में सुख भोकर अंत में वसत्यपूर बैकुंठ लोक में चला गया बोरिये प्रेम से सत्नायान भगवान की जै हर हर महा दे